नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand पुलिस में सिपाहियों के 4000 रिक्त पदों पर जल्द होगी बहाली। Jharkhand पुलिस में सिपाहियों के 4000 रिक्त पदों पर जल्द बहाली होगी, इसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। Jharkhand सरकार के दिशा निर्देश पर विभिन्न स्तर के रिक्त पदों को भरने की भी कार्रवाई की जा रही है। वर्तमान में हो रही रिक्त पदों की भर्ती प्रक्रिया के अतिरिक्त सिपाही रैंक में 4000 पद रिक्त हैं। डीजीपी ने रिक्त पदों को, खासकर सिपाही के रिक्त पदों को भरने के बिंदु पर शुक्रवार को पुलिस मुख्यालय में समीक्षा बैठक की है। उन्होंने समीक्षा के दौरान रिक्त पदों को जल्द से जल्द भरने की दिशा निर्देश दिया ताकि उग्रवादी संगठनों, संगठित आपराधिक गिरोहों, साइबर अपराधियों पर चौतरफा कार्रवाई के साथ अन्य आपातकालीन सेवाओं, विधि व्यवस्था संधारण, महिलाओं के विरुद्ध व अन्य सभी प्रकार के अपराधों पर रोकथाम को प्रभावी व सार्थक बनाया जा सके। वर्तमान में सिपाहियों की कमी के चलते ये अभियान उस अनुपात में प्रभावी नहीं हो पा रहे हैं जितना होना चाहिए। यही वजह है कि अब इस पद पर बहाली के लिए प्रक्रिया तेज की गई है। Jharkhand के गोइलकेरा में नक्सलियों ने रेलवे ट्रैक किया विस्फोट। हावड़ा मुंबई मुख्य रेल मार्ग के गोइलकेरा पोसायता सेक्शन अंतर्गत नक्सलियों ने रेलवे ट्रैक उड़ा दिया है। घटना गुरुवार देर रात की है। बता दें कि 22 दिसंबर को नक्सलियों का भारत बंद था, लेकिन बंद शुरू होने से पहले ही नक्सलियों ने गोइलकेरा पोसायता सेक्शन अंतर्गत कारो ब्रिज के समीप पोल संख्या तीन सौ छप्पन बाई उनतीस ए के सामने तीसरी रेल खंड की पटरी को उड़ा दिया। पटरी के उड़ने से तीसरी लाइन के ओएच रेल के स्लीपर पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गए। वहीं रेलवे ट्रैक करीब एक मीटर तक बैंड हो गया। इधर रेलवे ट्रैक विस्फोट की खबर सुनते ही चक्रधरपुर डिवीजन में रेल के पहिए थम गए। इस मार्ग से गुजरने वाली सारी ट्रेनों को जहां तहां खड़ा कर दिया गया। सरना धर्म कोड की मांग को लेकर 30 दिसंबर को भारत बंद। गोड्डा के बियारीजोर प्रखंड के मेघी पंचायत के मोहल्ला गांव में संथाल परगना स्थापना दिवस के अवसर पर आदिवासी सेंगेल अभियान के सदस्यों की बैठक की गई। अध्यक्षता अभियान के परगना मुन्ना सोरेन ने किया। इस अवसर पर उन्होंने कहा है कि अभियान के केंद्रीय अध्यक्ष सालखन मुर्मू के निर्देशानुसार आगामी 30 दिसंबर को सरना धर्म कोड की मांग को लेकर भारत बंद किया जाएगा। उन्होंने कहा है कि इस बंदी को सफल बनाने के लिए सभी का सहयोग आवश्यक है। आदिवासी समुदाय के लोगों को अपना धर्म कोड नहीं मिलने से काफ़ी परेशानी हो रही है। उन्होंने यह भी कहा है कि सिद्धू कान्हू के आंदोलन से 22 दिसंबर 1855 वर्ष को संथाल परगना की स्थापना की गई थी एवं इसे एसपीटी व सीएनटी एक्ट का सुरक्षा कवच मिला था। आज इस कानून को कठोरता से लागू करना आवश्यक है।
Cm Hemant बोले, Jharkhand के हर नौजवान का भविष्य संवारने के लिए हम प्रतिबद्ध। धनबाद में शुक्रवार को आयोजित आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के बीसवें शिविर में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि राज्य सरकार आदिवासियों, मूलवासियों व Jharkhand वासियों की है। सरकार राज्य के हर नौजवान का भविष्य संवारने के लिए प्रतिबद्ध है। Jharkhand सरकार रांची, दिल्ली से नहीं बल्कि गाँव, देहात और मोहल्ला टोला से चल रही है। राज्य में कल्याणकारी योजनाएँ हर व्यक्ति के दरवाजे तक पहुँचाने का महा अभियान चल रहा है। मान सम्मान के साथ लोगों को उनका हक और अधिकार दिया जा रहा है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि शिविरों में आकर सरकार की योजनाओं की प्रगति और लोगों को मिल रहे लाभ को जानने की कोशिश कर रहा हूँ। राज्य सरकार योजनाओं को धरातल पर उतार कर गरीबों, जरूरतमंदों और वंचितों का लाभ दिलाने का काम कर रही है। श्री सोरेन ने कहा है कि कोरोना काल में Jharkhand के लाखों मजदूर के रोजगार के लिए दूसरे राज्यों और विदेशों में जाने की सूचना मिली। उनकी परेशानियों की जानकारी मिलते ही राज्य सरकार ने उनको वापस लाई है। Jharkhand के पंचायतों में भी मिलेगी स्पीड पोस्ट की सेवा। अब लोगों को पंचायत स्तर पर भी निबंधित डाक या स्पीड पोस्ट भेजने की सुविधा मिल सकेगी। पहले चरण में पंचायत राज विभाग यह सेवा 30 पंचायतों से शुरू करेगा। इन पंचायतों का आईएसओ सर्टिफिकेशन कराया जा रहा है। इसके लिए पंचायती राज विभाग ने डाक विभाग के साथ करार किया है। पंचायती राज विभाग, कॉमन सर्विस सेंटर और डाक विभाग ने मिलकर एक स्पेशल पर्पस व्हीकल बनाया है। इसके तहत पंचायत के लोगों को एक ही छत के नीचे कई तरह की सुविधाएँ उपलब्ध कराई जानी है। इसके तहत कॉमन सर्विस सेंटर डाक मित्र सेवा शुरू की जाएगी। यह इंडिया पोस्ट की सेवाओं को लोकप्रिय बनाने का काम करेंगे। 1932 के खतियान आधारित स्थानीय व नियोजन नीति बने। संताल परगना स्थापना दिवस के अवसर पर शुक्रवार को ग्राम प्रधान मांझी संगठन ने अपनी ग्यारह सूत्री मांगों को लेकर महारैली निकाली। यह रैली नगर भ्रमण कर वापस इंडोर स्टेडियम पहुँची, जहाँ सभा में तब्दील हो गई। सभा को संबोधित करते हुए प्रमंडलीय अध्यक्ष भीम प्रसाद मंडल ने 1932 के गेजर खतियान के आधार पर स्थानीय नीति एवं नियोजन नीति निर्धारित करने, प्रधानी व्यवस्था का सुदृढ़ करने के लिए प्रमंडलीय स्तर पर ग्राम प्रधान परिषद का गठन करने, संताल परगना काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के प्रावधान के तहत मालगुजारी की वसूली पूर्व की तरह ऑफलाइन कराने, ग्राम स्वशासन व ग्राम स्वराज के तहत ग्राम स्तर पर विकास की समुचित राशि ग्राम सभा को देने, ग्राम सभा को योजनाओं की क्रियान्वयन का समुचित अधिकार देने की मांगे रखी है। भारत बंद को लेकर पुलिस रही अलर्ट। भाकपा माओवादी संगठन पूर्वी रीजन बिहार, Jharkhand, उत्तर प्रदेश के संघर्ष इलाकों पर लगातार जारी प्रति क्रांतिकारी हमलों के खिलाफ शुक्रवार को बुलाए गए बंद को लेकर पुलिस गुरुवार की रात से ही अलर्ट रही। शुक्रवार की सुबह से जिले के नक्सल प्रभावित इलाकों में पुलिस गश्त करती रही।
नक्सलियों के खिलाफ भी सर्च अभियान चलाया गया। हालांकि भारत बंद का गिरिडीह जिले में बंद का कोई खास असर देखने को नहीं मिला। बंद को देखते हुए नक्सल प्रभावित पीराटांड, मधुबन, खुखरा, हरलाडीह, टेसफुली, मझीडीह के अलावा Jharkhand बिहार के सीमा में पुलिस विशेष सतर्कता बरत रही है। मालूम रहे कि भाकपा माओवादी संगठन ने 16 से 22 दिसंबर तक देशव्यापी प्रचार आंदोलन अभियान चलाते हुए 22 दिसंबर को भारत बंद की घोषणा की थी। धनबाद के डॉक्टर 30 दिसंबर से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जाएंगे। धनबाद शहर के मेमको मोड़ स्थित सर्वमंगल नर्सिंग होम की संचालिका डॉक्टर सर्वमंगल प्रसाद समेत अन्य चिकित्सकों को रंगदारी के लिए लगातार मिल रही धमकियों के विरोध में इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की धनबाद शाखा ने 30 दिसंबर से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जाने की घोषणा की है। आंदोलन में धनबाद के सभी निजी अस्पतालों के चिकित्सक शामिल होंगे। इस दौरान सभी निजी अस्पताल, क्लिनिक, नर्सिंग होम में इमरजेंसी सेवाएं और चिकित्सीय सेवा पूरी तरह ठप रहेगी। शुक्रवार को आईएमए ने यूनियन क्लब में आयोजित प्रेस वार्ता में इस आशय की घोषणा की है। शाखा अध्यक्ष डॉक्टर मेजर चंद्र ने पत्रकारों को बताया कि डॉक्टर सर्वमंगल प्रसाद को रंगदारी के लिए मिली धमकी से चिकित्सकों में भय का माहौल है। लोन की किस्त नहीं देने पर महिलाओं को उठा ले जाने वाली माइक्रो फाइनेंस कंपनियों पर हुई कार्रवाई। पलामू जिले के छतरपुर में माइक्रो फाइनेंस कंपनियों के आर्थिक शोषण के खिलाफ ग्राम तेनुडीह की मंजू देवी, राजपतिया देवी और कुंती देवी ने छतरपुर थाना में मामला दर्ज कराया है। भुक्तभोगी महिलाओं का आरोप है कि कंपनी के कर्मियों द्वारा दुर्व्यवहार व मारपीट की जाती है। लोन का पैसा समय पर चुकता नहीं करने पर गहने व घरेलू सामान उठाकर ले जाते हैं। प्राथमिकी में राजपति देवी ने कहा कि छतरपुर में संचालित सुकन्या फाइनेंस कंपनी के कर्मी पंकज कुमार ने किस्त की राशि नहीं देने पर सोने की जेवर छीन ली, जबकि कोटा फाइनेंस के कर्मी घर से साइकिल उठाकर ले गए। अगला किस्त जमा नहीं करने पर जान से मारने की भी धमकी दी है। बेतला नेशनल पार्क में दिखा बाघ। Jharkhand के बेतला नेशनल पार्क में एक बार फिर बाघ दिखा है। खबर है कि कई दिनों से इस बाघ को जंगल में देखा जा रहा है। पश्चिम बंगाल से आए पर्यटकों ने बाघ को देखा और उसकी तस्वीर को अपने कैमरे में कैद किया। बताया जा रहा है कि शुक्रवार की शाम को बेतला नेशनल पार्क में भ्रमण के दौरान पर्यटकों ने इस बाघ को देखा। पर्यटकों ने तुरंत इस दृश्य को अपने कैमरे में कैद कर लिया। बाघ की तस्वीर लेने वाले कोलकाता के इस पर्यटक का नाम तापस अधिकारी है। इसके साथ संचिता अधिकारी, तथागत मुखर्जी, रकीब मुखर्जी, नंदिता मुखर्जी, सत्याकी अधिकारी भी शामिल थे। हथियार और लेवी की राशि के साथ चार जेजेएमपी उग्रवादी गिरफ्तार। लातेहार जिले के छिपादोहर पुलिस ने जेजेएमपी के चार उग्रवादियों को हथियार और वसूली गई लेवी की राशि के साथ गिरफ्तार किया है। पुलिस ने गुरुवार की शाम उग्रवादियों को गिरफ्तार करने में सफलता पाई। हालांकि इसकी जानकारी पुलिस ने शुक्रवार को दी है। छिपादोहर थाना परिसर में बरवाडीह सर्किल इंस्पेक्टर अनिल उरांव ने प्रेस वार्ता कर उक्त आशय की जानकारी दी है।
उन्होंने बताया है कि गुप्त सूचना मिली थी कि थाना क्षेत्र के हंसराज टोला में नवीन तिर्की के घर के पास अज्ञात अपराधी हथियार के साथ पहुंचे और ग्रामीणों के साथ गाली गलौज कर मारपीट कर रहे हैं। धन्यवाद।